कि हेलो गाइज वेल्कम बैक टू दे चैनल आजम बात करते हैं दिश्वांटिस ओफ एरे इस एडवांटिस ओफ एरे अब आप पहेंगे कि जम बैरे वाला पार्ट डाला तो यह चीज़ा है वहां की ने डिसके इस टिस ऐडवांटिस ओफ एरे बिकोज मेरा मकसद एरे पढ रहाने का नहीं है लेकिन पढ़ाना कुछ और है यह बताना पड़ेगा लेकिन आप एक चीज अगर गौर करें अगर आपको किसी एरे की स्टार्डिंग में अगर कोई एलिमेंट इंसर्ट करना है तो आप वहां पर एक एलिमेंट इंसर्ट करने के लिए पूरे एरे में एन नमर अफ एलिमेंट होंगे सभी को क्या करना पड़ेगा आपको सिफ्ट करना पड़ेगा सभी क्या करना पड़ेगा सिफ्ट जब जाके आप स्टार्डिंग में एक एल ड्वांटेज है ठीक दूसरा आता है आपका फिक्साइज का फिक्साइज जैसे कि आपने कोई एरे डिक्लियर कर दिया इंटे जिसका वन डाइमेशन हंड़ाड साइज यह छोटा सा पेमोरी स्पेस में मुरी सेक्टर लिया गया है लेकिन यह अपने आपने एक बहुत साइज जो है अरे में इस्टेटिक साइज यह बहुत बड़ा डिसध्वांटेज है एरे के लिए ठीक और बन ब्लॉक अलोगेशन बन ब्लॉक अलोगेशन में जो कि कई भी बीरी में कोई बीएढलिमेंट करना या इंसर्ट करना इस्टार लाज्ट में सट Κरना तो बिभॉफ बन में हो जाता है लेकिन कहीं वी जैसे आप इंसर्ट करते हैं कि ने अफ दयरे फिर मिडल में तो यह अपने आप में आप गंजिमिंग प्रोसेस बन जाता है ठीक वही फिक्साजिंग और फोर्थ आता है आपका कॉम्प्लेक्स पोजिशन बेज्ट इंसर्शन वही कुल मिलाके प्रॉब्लम यह आती है कि एरे होता है आपका में ठीक है अगर आप आपको जैसे आपने कोई एरे डिक्लेयर कर दिया वह आपका फोलो गया आपको दूसरे एरे के लिए आपको दूसरे एरे के लिए आपको दुबारा डिक्लेयर करना पड़ेगा बड़ा एरे और आपको पहले एरे के सारे एलेमेट उसमा कॉपी करने पड़ेंगे तो अपने आप में वह टाइम कर दिन प्रोसेस है यह तो यह सारे क्या है डिसएडवांटेज है एरे के तो इन डिसएडवांटेज को ओवर कम करने के लिए हम पढ़ते हैं लिंक लिस्ट क्या लिंक लिस्ट ठीक तो आज का टॉपिक है बेसिकली हमारा लिंक लिस्ट आपने अगर कहीं कहीं किताबों में कभी ऐसा इस्ट्रक्चर कुछ देखा हो तो ये जेनरल फॉर्म होती है लिंक लिस्ट की क्या होती है जेनरल फॉर्म कीसी लिंक लिष्ट की ठीक इसकी एक प्रापरटी की फॉर्म में मैं कुछ पॉइंट लिखता हूं तो और उनको यहां पर आपके साथ शेर भी करूंगा कि सक्सेक्सिव एलिमेंट और हैंडेड और हैल्डेड वाइद पॉइंटर लास्ट एलिमेंट पॉइंट ए नल इसा होता है कि लिंक लिस्ट आपके इसमें लिंक लिस्ट के एक नोड होती है इस नोड के दो फीड होते हैं आपके फर्स्ट फीड में आप डेटा इंसर्ट कर सकते हैं और दूसरा फीड आपके किसी दूसरी नोड के एड्रेस को श्टोर करेगा क्या store करेगा दूसरी node के address को store करेगा अब जैसे कि fix size की problem थी उसमें अब इसमें बहिया कुछ भी कर लीजे आप last में आप किसी को null को दूसरी link से point करा दीजी तो fix sizing आपकी खतम हो जाएगी और insertion problem इसमें insertion problem में भी कोई दिक्कत नहीं आती आप easily किसी link के address feed को cut करके जो नई node आपको insert करनी है वहां point करा सकते हैं help of pointer ठीक तो यह सारे की सारे बहुत concept को इजी बना देती है link list आपका insertion easy हो जाता है और आपका मतलब की store करने में भी store तो हाला कि array में भी बहुत अच्छे से हो जाता लेकिन वहां पे आपको देखेगा नहीं लेकिन machine जो time consume कर रही है इंसर्ट करने के लिए अब वो सारी चीज़ें आपके link list में क्या हो गए ओवर कम हो जाएंगी ठीक तो यह क्या है यह structure है किसी node का जो कि मैंने यहां पर node declare की थी जैसे कि यह क्या है यह particular एक node है इसमें दो फीड है एक data feed एक address feed तो with the help of structure हम इसको इसको node को अब जब programming करेंगे तो कैसे declare करेंगे तो हमने एक structure type की node बना ली उसमें आपका पहला क्या एक numeric या कैसा भी को feed होगा तो उसका feed declare कर दिया और अगली को क्या है हमने next with the help of pointer से करा दिया और उस node को declare कर दिया ठीक अब यह क्या हमारी नोड बन गई नोड भी होती है फर्स्ट पहले नोड को हम हैड भी कहते हैं लिंक लिस्ट में ठीक हैड और टेल तो यह क्या कंप्रेट्टी एक नोड बन जाती है आपकी अब according to the syllabus हम discuss करते हैं टाइपस ओफ लिंक लिस्ट कितनी लिंक लिस्ट होती है तो टाइपस ओफ लिंक लिस्ट बेसिकली चार लिंक लिस्ट हमें पढ़नी है लेकिन हम जो भी एडिटी के according जो operation एप्लाई करेंगे वह सिर्फ सिंगली लिंक लिस्ट के उपर देखेंगे और सिमिलर होती है डबली और सर्कुलर लिंक लिस्ट के और क्रियेट फंक्शन देखेंगे और कुछ नहीं तो सबसे पहरी लिंक लिस्ट आती है आपकी सिंगली लिंक लिस्ट सिंग्ली लिंग्लिस्ट सिंग्ली लिंग्लिस्ट कुछ ना सिंग्ली सिंग्ली लिंग्लिस्ट में कुछ नोड होती है जो आपस में बन वाई बन सीक्वेंसली कनेक्टेड होती हैं सीक्वेंसली कनेक्टेड होती हैं और एक नोड की दो फीड होते हैं जैन फर्स्ट में तो ह हम डेटा स्टूर करते हैं अब जो यह आपकी नोड है जो नेक्ट पोइंटर है जो दूसरी नोड को हैंडल कर रहा इसमें किया आपकी दूसरी नोड है इसका address स्टूर है इसका address स्टूर है अब यहां पे काया आपका अब यह इस एड्रेस पर यह डेटा इसको पता है कि मेरी एक लिंक कि इदर है और यह यहां से अपने डेटा को एक्सिस कर लेगा वही ठीक इस फीड में तो यह क्योंता सिंगली लिंक लिश्ट होती है अब आती है डबली लिंक लिस्ट डबली लिंक लिस्ट तो जैसे पताई चला डबली लिंक लिस्ट डबली लिंक लिस्ट डबली लिंक लिस्ट से मतलब यह नहीं कि दो लिंक लिस्ट डबली लिंक लिस्ट मतलब होता है जो आपका फीड है न अब उसके एंट्री ब्लॉक 3 ह हो गए है अधिए अभी हम आपको बताएंगे कि यह एंट्री ब्लॉक 3 हुए है तो क्या होगा इनका अब एक एक तो प्रीवेश सेम डेटा नेक्स्ट इटा नेश्ट एंड डेटा एंड नेक्स्ट ठीक है अभी आगे का ब्लॉक का क्या किया हमने आगे के ब्लॉक को इजिली वी यूज़ एज प्रीवियस पॉइंटर मतलब कि इसमें यूज करते हम प्रीवियस पॉइंटर को ठीक यह यह क्या होता है यह स्टार्डिंग में यह लाश्ट पोजिशन तो इसकी नल होती है यह टेल स्टोर करता है आपके वह नल को स्टोर करता है यह भी इसे नहीं आपना किसी और लिंक लिस्ट को इसली कनेक्ट कर सकते हैं ठीक अब आती है आपकी सर्कूलर लिंक लिस्ट अब सर्कूलर लिंक लिस्ट आप ऐसे कि जो आपकी लास्ट होगी वह पॉइंट करें कि पॉइंट कर यह फिस्ट सब सर्कुलर लिंक्लिस्ट का ठीक वन वाई-वन हम सब इनकी नोड स्टक्चर कैसे क्रिएट करना वह भी देखेंगे और इनका आज वी विल रिषय। है टक्रिएट थोय इसे टयुक्रमे पीजिए में लिटेटी कि यह मनें उसके महत पर्म के टेट्र निलेखेंगे में अईर्ट दियुका इसके इस समझाया था कि यह data feed है और यह next feed है ठीक है आप ऐसे structure declare होता है जो कि आपने c-web सीखा होगा अब main function में क्या मैंने head type का pointer बनाया है जो की hold करेगा first node के address को ठीक है लेकिन अभी as a basically उसको null कर रखा है मैंने और उस head में create function call करा लिए create function वो है जो कि मुझे जिस्ते की link list बना नहीं है ठीक है यह देखते हैं create function क्या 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 बनाया आप यह जानते होंगे by reference से call किया जाता है create function और int n का मतलब है number of element इने list ठीक है तो यहां पर दो pointer लिए एक head pointer एक p pointer head pointer जो कि आपकी first node को indicate करेगा इसलिए लिए और p pointer जो की जो remaining node है n-1 node है वो आपको head pointer से इसको link करेंगी ठीक इसलिए दो pointer लिए आई with the help of for loop के लिए traverse करेगा ठीक enter the element आपने first element को enter किया तो head में node type data with the help of malloc function एक node create हो गई होगी जिसमें two feed होगे और वो आपके head में store हो गई होगी data feed head के data feed में store हो गया होगा और next को मतलब कि ऐसे कुछ करके यह data feed बन गया होगा और next को null कर दिया होगा यहां पे ठीक है और actual time पे जो आपका head है वही आपका p होगा क्योंकि अभी और element तो आया ही नहीं लिंक लिस्ट के अंदर ठीक तो n की value को आई से compare करेंगे और p के next feed में सारी की सारी value हम store कराते चले जाएंगे और last में क्या है आपके head करा देंगे return को फर return करा देंगे head को और आपकी list कुछ इस तरीके से जो create हुई होगी वो create नामक function में बन जाएगी और head के पास store होगा first आपका जो node होगी वो head होगी ठीक अब traversing किसी link list को traverse करना अब इसके लिए traverse करने के लिए जैसे बात एक count function होगी कितने element है तो this function used to count the number of node in a link list ठीक है आपको list देनी पड़ेगी उसके अंदर जैसे बात count function चलाने के लिए तो p pointer जो आगे के उनको manage करेगा notes को अभी count की value initially 0 है और p को हमने head बना दिया इस time पर इसमें simple सा है कि जब तक p null हो जाए यानि कि जब तक p का last feed वाला null नहीं हो जाए तब तक आप count की value को बढ़ाते जाए और p को next करते जाए और return करा दीजिए count को अब जैसे यह तीन node है यह नल है जब अब यह वाइल लूप terminate हो जाएगा ठीक अब लिस्ट को print करने के लिए एक function मनाया यहां पर देख सकते हैं वाइड प्रिंट लिस्ट को देदीजिए जब तक नलना हो हम अकाउंट चेक कर रहे थे अब यहां सारे के सारे डेटा हो को हम प्रिंट करते चले जाएंगे वेरे एज़ी ठीक इंशर्शन इन लिंक लिस्ट इंसर्ट की इस function used to insert an element after the key मतलब की कोई लिस्ट है उस लिस्ट में particular किसी position के बाद आपको यह element इस्टोर करेंगे उसके लिए function है डिजाइन किया गया है यह है आपकी referential node है और यह आपका जो element आपको store करना और int key वो है जिसके बाद आपको element store करना है दो pointer लेंगे traverse करने के लिए दो node बनानी पड़ेगी न एक तो यह node होगी जो आपको नई बनानी है जो store करनी है और उसका एक next feed होगा जो की stamp भी null होगा उसके लिए node बनाई है और पी जो पी pointer आपने लिया है वो किसके लिए जो आपकी head head से जो list है न उसको handle करेगा जैसे की यहां पर यह इए if key is equal equal to minus पर यहाने की पहली node यह आपको insert करनी है तो आप क्योंकि next feed में directly head को store करातें को कोई दिक्कत नहीं है अब जैसे key की value कुछ और होई mid में या last में तो head को क्या p में store करा दिया जब तक p का data key के equal ना हो जाए मतलब p के data अब head के 2 feed हुए होगे एक तो next pointer आप एक data feed आप जब तक head किसे ने store कर लिया पी ने जब तक p का data key के equal ना हो जाए तो p के next करते जाओ और q के next में p के next को store कराते जाओ ठीक और P के next को last में Q से वो करा दीजिए और return करा दीजिए head को ठीक तो जिससे की क्या है एक specific location पे specific key के बाद आप क्या है इस्टोर कर देंगे अपने data को ठीक जैसा कि आपने insertion देखा अब आप देखेंगे deleting element in the node यह पहला function है यह कि आपकी front की node आपको delete करनी है कोई लिस्ट है इस तरीके से बेसिकलिए आपको बताओं यह यहां पर head हुआ होगा जब आप इस node को delete करेंगे तो यहां से लिंक ब्रेक करनी पड़ेगी आपको और जब आप इसको delete करेंगे तो head के next में मतलब जो head का next हुआ होगा आपको वही head बनाना पड़ेगा इस टाइम पे जब ही तो आप इसको पूरी link को यहां से ब्रेक कर पाएंगे और इसको front से delete कर पाएंगे ठीक तो आप इस पी का काम पता ही चल गया index यह क्या element को store करेगा जिसको delete करना है एक्स इसके लोग p dance to data head में p ke next का head में जो head है ना उसमें p ke next का ठीक है और free करा दिया p को यानि कि जो data delete कर रहा था वो पी में कर दिया और p से क्या delete करा दिया आपने और delete the first element print करा दिया in the head this is also delete location this function used to delete the element at the specific location अब जो आप element delete करेंगे वो particular किसी location से delete करेंगे ठीक अब आपको head देना पड़ेगा मतलब कि first node या node का address देना पड़ेगा list का address देना पड़ेगा और location देनी पड़ेगी जिस location से आपको element delete करना है तो pointer P का काम भी पता होगे क्यों को क्यों मैं भी आपने head store करा लिया head के next को free यानि कि first element को आप इस पूरे का मतलब है कि आपका जो element आप delete कर देना हो पहला ही था location first पेता otherwise you will use this code for other कोई भी location होगी तो उसमें P में आप head के data को store कराएंगे और लूप चलाएंगे जब तक जब तक को आपको location न मिल जाए और location मिल जाएगा वहीं आप आपको क्या करेंगे फ्री करा देंगे ठीक यहां पे आप फ्री करा देंगे ठीक और जिससे कि आपके जो specific location से जो आपका डेटा वह है टिलीट हो जाएगा डबली लिंक लिस्ट तो जैसा कि डबली लिंक लिस्ट को मैंने आपने मैंने आपको पहले ही बताया था कि इसमें तीन फीड होते हैं एक previous pointer एक next pointer और एक data feed ठीक तो कुछ यहां पर इसका node का structure बनाया है यहां पर एक data feed एक next एक previous जो previous feed होता है आपकी जो पहली नोड लिंक है उसका address इस्टोर करता है और जो next feed होता है जो आने वाली नोड होगी वह उसका address store करेगा ठीक है दोनों यह एक दूसरे के address को अपने पास रखेंगे जिससे के easily यह यह दोनों दोस्त हैं अब कभी-कभी मिलते हैं यह दोनों इसने इसका phone number address ले लिए इसने इसका address अब इन दोनों को इसने अपने यह party रखी तो easily इसको यह बुला कर रहे हैं तो हम ज्यादा कुछ नहीं डबली लिंक लिस्ट के अंदर सिर्फ और सिर्फ इसका create function देखेंगे और अब देखिए इसमें न हमने तीन पॉइंटर ले रखें हैं हैड का तो आपको काम पता ही होगा और पी और क्यूंगों को देखेंगे पी हैंडल याप सिंपल सी लगा लिए एक पॉइंटर आपको नेक्स फीड़ को हैंडर करेगा और एक पॉइंटर आपके प्रीवेस फ बना लिए और हैड की पहली नोड बना ली भी द्र हेलप अफ मैल सब्सके मैलाच को को इसी चरह पर राएक टेक को अपमेलक को युँज कर सकते हैं भी हैड्र फाईल को आप इंकलूड कर लोगे मैंने पहले ही आपको दिखा रखा था जो पहला में फंक्शिन साथ बना आ include की थी जभी ये code execute होगा otherwise error ही error आएंगे दोनों feed को अभी null कर दिया और element में जो मतब element को मैंने एक करके head feed के data feed में डालना start कर दिया है ठीक है जहां तक data element सारे आ गए और दोनों feed को next करके previous और q को दोनों को previous और next p में store कराके दोनों feed को null कर दिया और head को return करा लिए इससे क्या है यह पूरी की पूरी डवली लिंक्ट लिस्ट मेरी create हो गई ठीक आप यह भी अकॉर्ट इस पर भी आप इंसर्शन डिलीशन operation apply कर सकते हैं लेकिन due to short time हम इतने सारे operation apply नहीं करेंगे इस unit में से आपका जो important portion था वो previous मतब second part की वीडियो में आपने देख लिए होगा address calculation के numerical आते हैं इस part matrix के बारे में आता है और एक थोरी के question इसमें से बन जाते है जैसे कि data structure क्या है linear data structure यह वो और link list में से basically जो मैंने आपको function पीछे बताएं insertion, deletion और traversing के वही इस unit में से अधिक तर आता है और ऐसा कुछ खस आता नहीं है thank you